नमस्कार, स्वागत है आपका RSClass में। मैं Kaushal Singh. तो देखिए, आज जिस टॉपिक पे हम अध्ययन करने जा रहे हैं वो है सामाजिकरण की प्रक्रिया। सामाजिकरण की प्रक्रिया यह है आपका 1.4वां चैप्टर। इससे पहले हम जो पढ़ चुके हैं वो सबसे पहले था बाल विकास, उसके बाद हमने पढ़ा था बाल विकास के प्रमुख सिद्धांत, उसके बाद पढ़ा था हमने आनुवांशिकता, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं सामाजिकरण की प्रक्रिया। देखिए, उन चैप्टरों को भी आप पढ़ सकते हैं हमारी प्ले लिस्ट में जाके, और सारे चैप्टर क्रम बाई क्रम दिए हुए हैं हमने विद ट्रिक के, और आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे एक ही वीडियो देख के और एक ही बार में देख के। तो आइए आइए सामाजिकरण की प्रक्रिया हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगा, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपको अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिएगा। अच्छा लगेगा, ये हम, हम गारंटी लेते हैं पढ़ाने की, अच्छा लगेगा आपको और समझ में आएगा। आइए चलो देखते हैं। देखिए क्या कहती हैं सामाजिकरण की प्रक्रिया। देखिए पॉइंट वन, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, बिना समाज के किसी भी व्यक्ति का सर्वांगीण विकास संभव नहीं है। देखिए ठीक कहा है इसने, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहता है मनुष्य तो सामाजिक प्राणी हुआ, बिना समाज के किसी भी व्यक्ति का सर्वांगीण विकास संभव नहीं है, यानी हो नहीं सकता। सही बात है, जब तक व्यक्ति समाज में नहीं रहेगा जब तक उसका सर्वांगीण विकास होना संभव नहीं है। अच्छा, सेकंड पॉइंट क्या कहता है आपका, ये कहता है समाज के अंतर्गत कौशल क्षमता, अनुकरण करना, आत्मनिर्भर होना, संस्कृति, धर्म, संस्कार, मानवीय मूल्य आदि को भी सिखाता है। ये भी सही बात कह रहा है। देखिए ये सेकंड पॉइंट आपका कहता है, ये कहता है दोस्तों समाज के अंतर्गत यानी समाज के अंदर कौशल क्षमता, अनुकरण करना, आत्मनिर्भर रहना, संस्कृति, धर्म, संस्कार, मानवीय मूल्य आदि को भी सिखाता है, यानी इन सारी चीज़ों को भी समाज सिखाता है और जब ही व्यक्ति का सर्वांगीण विकास हो पाता है। जब तक समाज में नहीं रहेगा जब तक वो इन सारी चीज़ों को नहीं सीख सकता है। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है हमारा, वो कहता है सामाजिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जो नवजात शिशु को एक सामाजिक प्राणी बनाती है। देखिए जब नवजात शिशु आता है तो उसे किसी भी चीज़ के बारे में कोई जानकारी नहीं रहती है, है ना। तो सामाजिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है, देखिए जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है और उससे सामाजिकरण की प्रक्रियाओं के बारे में समझ में आता जाता है और देखता है कि इस समाज में क्या-क्या हो रहा है, क्या-क्या है और मुझे क्या-क्या क्या-क्या क्रियाएं करनी चाहिए, तो एक सामाजिक प्राणी बनता है। फिर वो इन सारी क्रियाओं को ग्रहण करके मनुष्य एक सामाजिक प्राणी बन जाता है बच्चा बड़ा होने के बाद। आइए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है इसमें, देखिए नेक्स्ट है इसमें ये कह रहा है इस प्रक्रिया के अभाव में व्यक्ति सामाजिक प्राणी बन सकता है, इसी सामाजिक व्यक्ति का विकास होता है। देखिए, इसी प्रक्रिया के अभाव में व्यक्ति सामाजिक प्राणी बन सकता है और इसी से सामाजिक विकास होता है उसका। यानी ये जो सारी प्रक्रिया हैं, अगर इनको व्यक्ति अपनाएगा तो एक सामाजिक प्राणी बन जाएगा और व्यक्ति का विकास होता है इनसे। इन सारी चीज़ों को ग्रहण करके ही व्यक्ति का विकास होता है। अगर इनसे अलग रहे, देखिए आदि मानवों को देख लीजिए आप, जैसे कि उधर उधर साइड में है, जैसे जंगलों में जो जंगलों में जो लोग रहते हैं, उन्हें समाज से, हमारे समाज से कोई मतलब नहीं है उन्हें। तो उन्हें ये समाज की जो भी चीज़ें हैं इनके बारे में उन्हें कोई नॉलेज नहीं है, कहाँ क्या है। ये जो मंत्री संतरी जो जितने भी गवर्नमेंट अधिकारी, बड़े-बड़े जो अधिकारी होते हैं और नेता होते हैं, इन्हें उनसे कोई मतलब नहीं है, उन्हें खाली अपनी दुनिया से ही मतलब है। यानी ये समाज है ना, इन्हें समाज से कोई मतलब है ही नहीं। तो व्यक्ति जब तक इस समाज में नहीं रहेगा, जब तक उसे कोई जानकारी नहीं रहेगी, और इस समाज से बाहर रहेगा, यहाँ यहाँ बाहर रहेगा तो उसे इस, इसके समाज के बारे में कोई जानकारी होगी ही नहीं। तो व्यक्ति का सर्वांगीण विकास जब ही हो सकता है जब वो इस समाज में अंदर रहे, है ना। तो आइए ये सामाजिकरण के सिद्धांत देखो, सिद्धांत क्या कहते हैं, किस किस ने सिद्धांत दिए हैं इसके सामाजिकरण के। तो देखिए नंबर फर्स्ट है आपका स्वदर्पण सिद्धांत। स्वदर्पण सिद्धांत ये दिया है आपका कुले ने। किसने दिया है? कुले ने स्वदर्पण का सिद्धांत। और सेकंड है आपका मैं और मुझे, ये मैं और मुझे का सिद्धांत आपका दिया है मिड ने। किसने दिया है? मिड ने। मिड ने दिया है मैं और मुझे का सिद्धांत। और तीसरा कहता है आपका सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत। सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत ये दिया है आपका दुर्खिम ने, दुर्खिम जी ने दिया है ये सिद्धांत आपका। ठीक है, सिद्धांत आपको याद हो गए ना तीनों अच्छी तरह से, है ना। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देख, देखो छूटे का कुछ नहीं है आपका, याद कराने की गारंटी हमारी है। अगर आपको याद ना हो एंड में वीडियो के बाद में, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में बताना कि सर हमें याद नहीं हुआ है और ये कमी रह गई, तो हमें जब भी बताना आप, ठीक है। आइए दोस्तों, ये सिद्धांत हो गए आपके। अब देखते हैं प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी। ये प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी कौन-कौन होते हैं ये देखते हैं। देखो देखो पहला पॉइंट क्या कहता है। पहला पॉइंट कहता है यह वह बच्चे होते हैं जो पहली बार स्कूल में पढ़ने आते हैं। यानी ये वह बच्चे होते हैं जो स्कूल में पहली बार पढ़ने आते हैं, इन्होंने कभी पहले स्कूल देखा नहीं होता है और पहली बार ही ये पढ़ने आते हैं स्कूल में। और घर पर भी कोई किताब खोल के देखी नहीं होती है और ना ही इन्हें पढ़ाई के बारे में कोई जानकारी होती है।
वो बच्चे इस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। अच्छा, सेकंड पॉइंट क्या कहता है इसका? सेकंड पॉइंट कहता है हमारा, ये वे बच्चे होते हैं जिनके माता पिता ने कम से कम, जिनके माता पिता ने कम से कम प्राथमिक शिक्षा प्राप्त ना की हो। प्राथमिक, प्राथमिक यानी आठ तक, आठ तक भी शिक्षा प्राप्त ना की हो, ये वो बच्चे आते हैं। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका प्रथम पीढ़ी के बच्चों की समस्याएँ। देखिए समस्या क्या क्या है प्रथम पीढ़ी के बच्चों की, इनकी समस्याएँ देखिए। देखिए नंबर एक, नंबर एक समस्या है इनकी सामाजिक स्थिति खराब होती है। देखो इनकी जो समाज की तरफ से जो स्थिति होती है वो बिल्कुल दयनीय होती है, बिल्कुल ख़राब स्थिति होती है। ये ये समाज की जो तरफ से जो चीज़ है उन्हें ये ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं और अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। जो सामाजिक जो चीज़ है उन्हें ये अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। ये सामाजिक स्थिति इनकी ख़राब होती है बहुत। अच्छा, सेकंड पॉइंट क्या कहता है? ये कहता है लड़कियों की लड़कियों की लड़कों से भी ज़्यादा बुरी हालत होती है। यानी जो लड़के होते हैं उनको महत्वता ज़्यादा दी जाती है और लड़कियों की हालत और इनसे ख़राब होती है। ख़राब तो इनकी भी होती है लड़कों की, लेकिन इनसे ज़्यादा और ख़राब होती है लड़कियों की। लड़कियों की हालत ज़्यादा ख़राब होती है इनसे इस समाज में। अच्छा, तीसरा पॉइंट आपका क्या कहता है? तीसरा पॉइंट कहता है आपका अध्यापक का रवैया इनके प्रति नकारात्मक रहता है। देखो अध्यापक का रवैया इनके प्रति नकारात्मक इसलिए रहता है, अगर ये विद्यालय में ये बच्चे पहुंच भी जाएं तो पढ़ाई में कमज़ोर होते हैं और इनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है। और अगर विद्यालय में अगर टीचर भी आ जाए, अध्यापक आ जाए, तो भी वो इनकी तरफ ध्यान देता नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ उन्हीं को पढ़ा के चला जाता है जो थोड़ा बहुत जानते हैं और अध्यापक जिनमें रुचि लेता है। अध्यापक इनमें रुचि नहीं लेता है और ना ही ये इतना जान पाते हैं इसका, इसलिए अध्यापक का इनके प्रति नकारात्मक रवैया रहता है। जैसे किसी बच्चे ने उठ के पूछ लिया कि सर इसके बारे में जान, इसके बारे में हमें जानकारी बताओ, या अगर किसी ने पूछने की भी हिम्मत कर ली, वैसे तो कोई पूछता नहीं है बच्चा, कमज़ोर जो बच्चा होता है वो पूछता नहीं है, लेकिन अगर कोई पूछ भी ले तो ये टीचर उसे या फिर कुछ कह के टाल देंगे या फिर कुछ मतलब नकारात्मक रवैया रहता है इनका टीचरों का इन बच्चों के प्रति। अच्छा, दूसरा देखिए, चौथा पॉइंट क्या कहता है? चौथा पॉइंट कहता है आपका, ये कहता है कक्षा के सहपाठियों का नकारात्मक। देखिए कक्षा में जो इनके सहपाठी होते हैं वो भी इनके प्रति रुचि नहीं दिखाते हैं, वो भी इनसे अलग रहते हैं। कक्षा में जो इनके सहपाठी होते हैं वो भी इनके साथ रहना पसंद नहीं करते हैं। अच्छा, पांचवा देखिए, पांचवा क्या है? स्वतंत्र अध्ययन से परेशानी। देखिए जो स्कूल से इन्हें होमवर्क मिलता है घर करने के लिए स्वतंत्र, यानी स्कूल से बाहर, है ना, अध्ययन मिलता है घर पे करने के लिए, तो ये उसे कर नहीं पाते हैं, घर घर से बाहर, घर यानी स्कूल से बाहर कर नहीं पाते, कर नहीं पाते हैं। इनके माता पिता पढ़े लिखे ना होने के कारण इसीलिए ये अध्ययन में स्वतंत्र महसूस नहीं कर पाते हैं। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ। अब छठा पॉइंट क्या कहता है आपका, छठवां, छठवां पॉइंट कहता है आपका बाहरी दुनिया का भी अनुभव नहीं होता है। देखिए, जब तक बच्चा समाज में नहीं रहेगा और पढ़ेगा नहीं, स्कूल में नहीं जाएगा और उसे इन सारी चीज़ों के बारे का बारे में जानकारी नहीं होगी, तो उनका बाहरी जो दुनिया से जो अनुभव है वो नहीं होगा, वो दुनिया में अनुभव नहीं होगा दुनिया से, इनका बाहरी दुनिया से कि कहाँ क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, इनका कोई मतलब नहीं रहता उससे, है ना। और नंबर सेवन है, वो क्या कहता है, देखिए, वो कहता है हीन भावना से ग्रस्त। देखिए, ये बच्चे हीन भावना से ग्रस्त रहते हैं, अपने आप में हीन भावना से ग्रस्त रहते हैं कि हम कुछ सीखेंगे कि नहीं सीखेंगे, कभी हम कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इनके अंदर ये हीन भावना घुसी रहती है, अंदर इनके भरी रहती है इनके अंदर ये हीन भावना कि हम पता नहीं कुछ कर, करेंगे या नहीं करेंगे करेंगे। तो आइए, ये आठवां पॉइंट क्या कहता है। अब ये आठवां पॉइंट कहता है आपका अपने पर कोई विश्वास नहीं होना। इन्हें अपने ऊपर कोई विश्वास नहीं होता है कि हम कभी समाज में कभी आगे बढ़ भी पाएंगे, यानी ये हमेशा डिमोटिवेट होते रहते हैं, डिमोटिवेट होते रहते हैं। अब मोटिवेट करे कौन? अध्यापकों का भी, अध्यापकों का जो रवैया होता है इनके प्रति वो भी नकारात्मक रहता है, तो इसीलिए ये अपने पर कोई विश्वास नहीं करते कि हमारा भी कभी कुछ होगा। आइए नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है आपका नौवां, ये कहता है माता पिता से कोई सहायता ना मिलना। देखिए, माता पिता से इनको पढ़ाई के बारे में कोई सहायता नहीं मिलती है, क्योंकि इनके माता पिता भी पढ़े लिखे नहीं होते हैं जो इनको सब कुछ पढ़ने लिखने में कुछ सहायता कर सकें, इसीलिए कोई सहायता नहीं मिल पाती है, ना तो समाज से और ना ही पढ़ाई लिखाई से, विद्यालय से। ठीक है, अच्छा आगे का पॉइंट आगे नहीं है, नौ ही पॉइंट थे इसके। ठीक है, ये आपके क्लियर हुए कि नहीं हुए, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी और ये पॉइंट आपको साथ ही साथ क्लियर होते जा रहे हैं कि नहीं होते जा रहे हैं, ताकि हमें भी पता चले और हमारी भी कुछ और कुछ बढ़ाने की इसमें इच्छा करे, कुछ दूसरे तरीके से समझाएं अगर आपको इस तरीके से समझ में ना आ रहा हो तो। तो आइए सेकंड देखते हैं। ये देखिए, जॉन ड्यूवी, जॉन ड्यूवी ये हमारे वैज्ञानिक थे। कौन थे ये हमारे वैज्ञानिक? ये क्या कहते हैं, यह एक प्रयोजनवाद शिक्षा शास्त्री थे।
इनके द्वारा बालकों को सामाजिक करना है, यानी ये एक प्रयोजनवाद शिक्षा शास्त्री थे, इनके द्वारा बालकों को सामाजिक करना है, यानी ये कहते थे कि बालक सामाजिक बने, बालक सामाजिक बने, इन्होंने ये कहा था जॉन ड्यूवी ने। अच्छा, तीस दूसरे हैं इनके, ये क्या कहते हैं, अन वो इनके विचार क्या हैं, देखो अनौपचारिक, अनौपचारिक, अनौपचारिक का मतलब क्या है, देखो अनौपचारिक में आते हैं परिवार, खेल, समूह, मंदिर, सार्वजनिक स्थान, स्थान आदि, ये आते हैं आपके अनौपचारिक में, है ना। और औपचारिक में आपके क्या क्या आते हैं, औपचारिक साधन में स्कूल न केवल सामाजिकरण का साधन है बल्कि संस्कृति का भी साधन है। संस्कृति यानी कुछ कलाएं सीखना, कुछ, अ, किसी भी चीज़ के बारे में जानकारी करना, किसी संस्कृति के बारे में जानकारी करना, है ना। स्कूल में बहुत सारी आपको शिक्षाएं मिलती हैं, जैसे समाज में कैसे रहा जाता है, कहाँ पे कौन सी घटना हो रही है, कहाँ पे कौन सी कल्चर अपनाया जाता है, कल्चर यानी संस्कृति, कहाँ कौन सी संस्कृति अपनाई जाती है, इसके बारे में भी उन्हें जानकारी प्राप्त होती है। तो औपचारिक साधन ये यहाँ पे आपका समाप्त हुआ, यहाँ पे आपका समाप्त हुआ ये आज का सामाजिकरण की प्रक्रियाएँ। देखिए हमें एंड में ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी और पूरा समझ में आया कि नहीं आया। अगर इस तरीके से समझ में ना आया हो तो फिर हम कोई दूसरा तरीका देखते हैं आपको समझाने का, पर समझा के ज़रूर छोड़ेंगे हम आपको, ये हमने ठान लिया है। और देखिए लाइक ज़रूर करते जाना, प्लीज़ लाइक ज़रूर करते जाना, बस ये इतनी रिक्वेस्ट है आपसे। धन्यवाद।